हेलो दोस्तों, silai क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज जो वीडियो मैं आपके सामने लेकर आई हूँ वो kameez me marking करना है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और मेरे पास 2-3 लोगों के कमेंट्स भी आए हैं जो मैंने अपनी पिछली वीडियो डाल रखी है, शायद उनको उस चीज़ में समझ नहीं आया, तो वही चीज़ है जो मैं आज आपको क्लियर करके बताना चाहती हूँ। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और जो इसके छोटे छोटे से और जो बहुत कीमती स्टेप हैं वो समझने की कोशिश कीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो हमारा कपड़ा होता है kameez का, ये देखिए, ये हमने डबल फोल्ड करके रख रखा है पहले से ही। और यहाँ पर हम जब भी कटिंग करेंगे यहाँ एक प्रेस का निशान लगा लेंगे, प्रेस से इसको दबा लेंगे ताकि ये हमारी लाइन जो आ जाएगी वो हमारा सेंटर पॉइंट होगा। इससे हमें कटिंग करने में, silai करने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। तो अगर आप कपड़े की कटिंग करने में प्रेस का इस्तेमाल करेंगी तो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। ये हमारा स्केल है दोस्तों। सपोज़ ये मैं आपको एक डेमो दे रही हूँ, ये मत सोचिएगा कि ये कपड़ा इतना सा है, इसकी लेंथ है। मैं सिर्फ आपको इसके जो मेन मेन पॉइंट हैं वो बताने की कोशिश कर रही हूँ। तो देखिए, जैसे हमारा कपड़ा हमने यहाँ से, मैं निशान लगा के बता रही हूँ आपको, यहाँ से हमने kameez की मार्किंग करनी है। ये एक्स्ट्रा वाला आप भूल जाइए, ये जो इधर का निशान है ये इधर का कपड़ा भूल जाइए। अब ये जो हमने निशान लगाया है दोस्तों, तो जो हमारी kameez होती है मोस्टली जो नाप होता है लेडीज़ का, वो हम यहाँ से जो तीरा लेते हैं, मतलब जो शोल्डर लेते हैं, वो नॉर्मल kameez हो या मतलब ज़्यादातर लेडीज़ का नाप जो शोल्डर का होता है वो 14 इंच होता है। तो हम 14 इंच का हाफ कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा 7 इंच। तो सबसे पहले आप मान लीजिए ये कपड़ा इधर का नहीं है और ये हमने निशान लगाया है कपड़े का, और यहाँ पर हमने सबसे पहला जो निशान लगाया है वो हमने 7 इंच पर लगाया है। ये 7 इंच जो होता है दोस्तों, ये नॉर्मल नाप बता रही हूँ मैं आपको, जो रेडीमेड का भी नाप होता है, मतलब इजीली सबके आ जाता है। अब देखिए दूसरा, यहाँ से हम दोस्तों फिर 7 इंच पर निशान लगाएंगे, उसके बाद हम लगाएंगे 14 इंच पर निशान और फिर हम लगाएंगे 21 इंच पर निशान। ये देखिए 7 इंच का हो गया, ये हो गया हमारा 14 इंच और ये हो गया हमारा 21 इंच। अब इस चीज़ को ये देखिए, 7 इंच, 14 इंच और ये हमारा 21 इंच। अब ये जो नीचे का हिस्सा है, ये नीचे जितनी भी आपने लेंथ रखनी है kameez की या अम्ब्रेला कटिंग करनी है, तो ये हमारा हिप का निशान होता है। इसके नीचे क्योंकि video में ये कवर नहीं हो पाएगा तो ये चीज़ मैं आपको बता रही हूँ कि मैं ऊपर का बता रही हूँ आपको मेन मेन, और नीचे की आप लंबाई जितनी मर्जी चाहे उतनी रख सकते हैं। 41 इंच रख सकते हैं, 46 रख सकते हैं, 47 या मतलब 50 भी रख सकते हैं। बाकी नीचे का आप कितना भी बढ़ा सकते हैं, ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ। और ऊपर का जो सिखाने का है वो आप समझ लीजिए। कहने का मकसद है कि ऊपर का आप स्टेप देख लीजिए, नीचे की लेंथ आप अपनी इच्छा के अनुसार भी लंबाई बढ़ा सकते हैं। तो देखिए ये मैंने 7 इंच पे निशान लगाया था शोल्डर का। अब हम दोस्तों क्या करेंगे, ये हमारा जो सेकंड जो हमारी लाइन है, ये हमारी लाइन होती है ब्रेस्ट की, तो ये भी हम लगाते हैं 7 इंच पर। ये 7 इंच में कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि ये मैं वो नाप बता रही हूँ आपको जो कॉमन है, जो मतलब ज़्यादातर यही नाप रहता है। हाँ, अगर आप मान लीजिए कोई लेडी बहुत ज़्यादा हेल्दी है या जिसका ब्रेस्ट साइज़ बहुत ज़्यादा है, तो उसमें ये हमारा जो 7 इंच का निशान है वो थोड़ा सा बढ़ जाएगा, मतलब 1 इंच हम बढ़ा लेंगे, 8 इंच कर लेंगे। लेकिन ये तब होता है जब बहुत ज़्यादा मतलब किसी लेडी का वेट बढ़ा हुआ हो या ब्रेस्ट का साइज़ बढ़ा हुआ होता है। बाकी नॉर्मल में हम 7 ही रखते हैं। ये चीज़ आप क्लियर कर लीजिए। ये हमारा 7 इंच का यहाँ हो गया, 7 इंच का हमारा शोल्डर तीरे में हो गया। इसको हम स्ट्रेट कर देंगे। यहाँ से आधे इंच का हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। अब देखिए ये हमारा 7 इंच यहाँ से आ गया दोस्तों। इसको हम क्या करेंगे कि 1 इंच अंदर की साइड लेंगे और ऊपर वाली लाइन से हम इसे मिला देंगे। ये देखिए इतना आपको समझ आ गया, क्योंकि अगर हम बाहर से इसका आर्म होल का निशान लगाएंगे तो वो हमारा मेथड गलत है, उससे हमारी kameez की फिटिंग नहीं आएगी। इसलिए ये फ्रंट का पीस है हमारा, तो हम आगे अंदर की साइड जो 7 इंच का आपने एक बॉक्स बनाया है, 7 इंच में जो मार्किंग करी है आपने, उसमें 1 इंच अंदर की साइड लेंगे और यहाँ से हाफ इंच निकाल देंगे शोल्डर की कटिंग के लिए। ये क्लियर हो गई आपको। इसके बाद हम अपना वेस्ट, ये जो हमारा यहाँ से मान लीजिए ये हमारा ब्रेस्ट का साइज़ 40 है, 40 है तो हम kameez में चौथाई हिस्सा नापते हैं, मतलब ये हमारा एक पीस है डबल हुआ हुआ, तो हम यहाँ पर 40 का फोर्थ करेंगे तो 10 आ गया हमारा। तो 10 इंच पे हम यहाँ पर निशान लगाएंगे।
ये देखिए, क्योंकि एक तरह से ये देखिए आप, ये डबल कपड़ा है हमारा, तो अगर मैंने यहाँ से यहाँ तक 10 इंच रखा है तो इसके पीछे वाला भी 10 इंच पीछे वाला हो गया और 10 इंच हो गया ये वाला, तो ये हमारा आगे का जो हिस्सा आया है वो 20 इंच हो गया। इसी तरह जो हमारा बैक का जो पीस होगा तो वो भी 20 इंच का होगा, तो टोटल हो गया 40 इंच। तो इसीलिए जो हम kameez की कटिंग करते हैं तो उसमें कपड़े को फोल्ड करके हम उसका 1/4 कर देते हैं। जैसे 40 अगर किसी की ब्रेस्ट है तो हम उसमें 10 इंच पर निशान लगाएंगे। ये चीज़ क्लियर करिए। ये हमारी हो गई ब्रेस्ट, ठीक है। अब ये है हमारी ये वाली जो लाइन है जो हमने 14 इंच पर हमने निशान लगाया था, ये हमारी होती है वेस्ट। तो अगर ये हमारा ब्रेस्ट मान लीजिए 40 है तो वेस्ट किसी लेडी की पतली भी हो सकती है, किसी की थोड़ी बहुत ही शेप होती है, तो वो आप खुद देख लेना, उसमें जैसा भी है मेजरमेंट जो भी है। तो मैं इसमें यहाँ पर 8 पे निशान लगाऊंगी, 8 और इसका डबल हो गया 16, यानी ये हमारी जो मैंने 8 इंच पर यहाँ निशान लगाया है, ये 8 इंच यहाँ है, उसका पीछे का हिस्सा भी 8 है, तो ये हो गया 16 इंच। और जब हम इसका बैक का पीस लगा देंगे तो 16 दूनी 32, यानी हमारी वेस्ट हो गई 32, ठीक है। अब हमारा जो हिप होता है दोस्तों, वो जो हमारी ब्रेस्ट होती है उसी की अकॉर्डिंग हमारे ज़्यादातर हिप होते हैं और उसी पे निशान लगाते हैं। कुछ जो बॉडीज़ होती हैं लेडीज़ की उसमें हल्का फुल्का सा कहीं कहीं फ़र्क होता है, बाकी जो हमारी ब्रेस्ट होती है वही हमारा हिप होता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। इसमें मैं आपको कोई परफेक्ट मेज़रमेंट नहीं बता सकती, क्योंकि अगर हिप किसी के पतले हैं या जो भी है तो वो आप अपने सूट के अकॉर्डिंग या अपने नाप के अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। बाकी मैं जो इस पैटर्न को बता रही हूँ आपको, ये 40 के हिसाब से बता रही हूँ। तो ये 40 पे हमारा हो गया ब्रेस्ट का, तो हमने 10 इंच पे निशान लगा लिया। वेस्ट है हमारी 32 इंच, तो हमने 8 इंच पे निशान लगा लिया। अब इसी तरह ये हमारे हिप का निशान है, तो मैं ब्रेस्ट के अकॉर्डिंग लूँगी, तो यहाँ भी मैं 10 इंच पर निशान लगाऊंगी। ये देखिए। अब दोस्तों क्या करना है, हमने इस लाइन को इससे मिलाना है, ब्रेस्ट को मिलाना है वेस्ट से और वेस्ट को मिलाना है हमने हिप से। और अगर आप चाहें तो जो हमारा शेप पट्टी होती है, जो दूसरा स्केल होता है, उसको भी आप रख के कर सकती हैं, या आप अगर शेप पट्टी भी नहीं है तो आप इसी का यूज़ कर सकती हैं। यहाँ से थोड़ा सा हम इसको कर्व कर देंगे गोलाई में, ये देखिए। अब दोस्तों ये तो हमारी हो गई मार्किंग। अब इसमें हमने क्या करना है, 2 इंच का कम से कम मार्जिन लेना है silai के लिए। मार्जिन आप जितना ज़्यादा ले लेंगे उतना ठीक है, क्योंकि ऐसा होता है कभी-कभी कि थोड़ा साइज़ पतला होता है या कभी हमारा बॉडी में थोड़ा कुछ चेंज होता है तो हम उसको खोल कर भी ठीक कर सकते हैं। तो मार्जिन अगर आप ज़्यादा रख लेंगे तो ज़्यादा बेस्ट है।
ये हमारा 1.5 इंच का आ गया मार्जिन। ये देखिए, अब इसके आगे जो मैंने आपको बताया था, यहाँ से जो हमने स्ट्रेट लेना है, मान लीजिए ये हमारे हिप की लाइन है और ये हमने इस स्ट्रेट कर ली और इसी तरह हमने इसमें भी मार्जिन ले लिया, ये हमारे हो गए चाक। तो जो हमारी लेंथ है वो हम किसी भी तरह जितनी मर्जी चाहे रख सकते हैं। ये मैंने इसीलिए आपको नहीं बताया, लेकिन ये वाला जो हिस्सा हो गया हमारा, ये होगा हमारा दामन का। तो आप लंबाई जितनी मर्जी रखना चाहें वो रख सकते हैं, बाकी ऊपर का पैटर्न यही रहेगा। तो ये हमारी ब्रेस्ट हो गई और ये हमारी वेस्ट हो गई और ये वाली लाइन हो गई हमारी हिप। उम्मीद करती हूँ कि आपको शायद अच्छे से समझ आ गया होगा। अब जो इसमें एक पॉइंट मुझे बताना है, जिसका मेरे पास एक कमेंट आया है, उनको जो क्लियर करना है मुझे, वो चीज़ यहाँ पर है, तो आप ध्यान से देखिएगा उसको। देखिए दोस्तों, अगर हम यहाँ ये जो हमारी जो पहली वाली हमने 7 इंच की लाइन लगाई थी, तो ये हमारा बैक का निशान होता है। तो दोस्तों ऐसे करके इसको ऐसे हम बैक का निशान लगा लेते हैं। ये देखिए, अब ये जो हमने एक लाइन 1 इंच पर खींची थी, इसका क्या करना है दोस्तों, मुझे ये पीछे का जो है हमारा बैक पीस हो गया, ये क्लियर हो गया। अब ये जो आगे हमने 1 इंच का निशान लगाया था, इसको हम फ्रंट का पीस करेंगे और ये देखिए इसी निशान से हम ऐसे करेंगे, इसको यहाँ से पकड़े, हाथ रखेंगे अपना, और इसी निशान को पकड़ते हुए दोस्तों हम ऐसे चौक को रखते हुए ये ऊपर की साइड ले आएंगे। देखिए, अब आपने मुझसे ये पूछा था कि मुझे निशान लगाने नहीं आते और क्या मैं स्केल को लेकर उसकी हेल्प लूं और फिर निशान लगाऊं। तो स्केल से आप निशान तो लगा सकते हैं दोस्तों, लेकिन आप उसी के एक तरह से आदी हो जाएंगे और अगर स्केल नहीं हुआ तो आप जो शेप आपको देना है वो कभी भी आप परफेक्ट तरीके से नहीं दे पाएंगे। तो मेरी आपसे पर्सनल राय यही है कि आप स्केल का यूज़ ना करें और आप जिस तरह मैं आपको बता रही हूँ उस टिप को फॉलो कीजिए और उसको ही आगे जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे तो वो आपकी चीज़ ठीक होती जाएगी। ये नहीं है कि ये वाला निशान आपसे एक ही बारी में ठीक आ जाए, लेकिन आप कोशिश करिए और कोशिश करते रहेंगे तो 3-4 बार में, ज़्यादा से ज़्यादा 10 बार में आप ये अच्छे से लगा सकते हैं। तो मेरी राय आपसे यही है कि आप स्केल का इस्तेमाल ना करें। देखिए मैं एक बारी और बता रही हूँ आपको, ऐसे पकड़िए कपड़े को, मतलब उस पर हाथ रखिए और जहाँ हमने ये निशान लगाया था, जहाँ से हमने silai करनी है, यहाँ से रखेंगे हम चौक को और उसी साइड से ऐसे घुमाते हुए इस लाइन का भी ध्यान रखिएगा, बीच की लाइन को देखिए और यहाँ से पकड़ के चौक को ऐसे करके ऐसे करके इस लाइन से हमने मिलाना है। ये देखिए कितना परफेक्ट आया है। तो आप प्रैक्टिस करिए इसकी, और इस चीज़ को कम से कम अगर आप कपड़े पे ना करें तो एक पेपर ले लीजिए, और पेपर को लेने के बाद आप इसी तरह का बॉक्स बनाइए एक, और उस पर अपने हाथ को बिठाने की कोशिश करिए। जब आपका ये हाथ इस तरह घूमने लगेगा, जैसे ये बैक का हमने लगाया निशान इस लाइन पे, मेन चीज़ क्या है फ्रेंड्स ये समझिए, ये वाली जो हमारी लाइन थी बैक की, इसको हमने पकड़ना है यहाँ से, और जो आगे वाली लाइन है उसको पकड़ना है। अच्छा, एक चीज़ और समझिए इसमें कि और आसान तरीका मैं आपको बता देती हूँ, ताकि आप अभी नए हैं, आपको कन्फ्यूजन हो रही होगी, तो एक तरीका और है इसका, बहुत ईजी, वो और समझ लीजिए आप। आप ऐसा करिए, यहाँ से फिर एक निशान लगाइए 2.5 इंच पर, ठीक है। ये 2.5 इंच का निशान आ गया आपके पास। अब हमने क्या करना है, ये बहुत ज़्यादा आसान तरीका बता रही हूँ आपको मैं गोलाई करने के लिए। तो हम जब पीछे वाली ये जो लाइन है, जब हम बैक पीस काटेंगे तो हम उसी चीज़ को ऐसे रखते हुए और इस 2.5 इंच पर कंसंट्रेट करेंगे यहाँ पर, और यहाँ से अपनी लाइन को ऊपर कर लेंगे। ये देखिए, अब जब हम फ्रंट का पीस काटेंगे तो यही जो 2.5 इंच का हमने निशान लगाया है, यहाँ से फिर हम इसे ऐसे पकड़ेंगे और इस 2.5 इंच पे कंसंट्रेट करते हुए इस लाइन को ऊपर ले जाएंगे। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट गोलाई आ गई है। और बहुत ज़्यादा मैं उम्मीद करती हूँ अगर आप ये वाला स्टेप भी फॉलो कर लेंगे तो आपको गोलाई करना बिल्कुल अच्छे से आ जाएगा। तो आज की मेरी वीडियो यही थी कि आर्म होल का जो गोलाई करने का तरीका है वो किस तरह है और कैसे हम उसे कर सकते हैं। तो आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए, बहुत ज़्यादा 10-15 बार आप इसको पेपर पे करिए, ग्राफ बना बना के एक बॉक्स बना लीजिए और उसके साथ आप ये वाली चीज़ करिए जिस तरह मैंने आपको बताई है। इंशाल्लाह आप बहुत जल्दी इसको कवर कर लेंगे। और एक वीडियो जो दूसरी है जो आपने पूछा है वो मैं आर्म होल का साइज़ किस तरह हम दूसरा रखेंगे या वो मैं कल बताऊंगी आपको। तो आप अभी फ़िलहाल ये चीज़ देखिए Is video में कि ये मैंने एक आर्म होल की जो प्रॉब्लम आती है 7 इंच की, वो आपको क्लियर करी है कि 7 इंच पर आपने पूछा था कि 7 इंच पर सबका साइज़ एक ही होता है, तो वो चीज़ मैंने आपको क्लियर कर दी है। और गोलाई करने का आपको इस video में मैंने तरीका बहुत अच्छे से बता दिया है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया।